जय हिंद, जी गंगा क्लास में आपका स्वागत है। आइए आज का जो हम लोग सेशन लेकर आए हैं, आज का सेशन जो है वो मैथ का है और ये मैथ का जो सेशन है वो आपको मालूम होगा कि हम आज लेकर आए हैं सेंटअप एग्ज़ाम जो चल रहा है, उस सेंटअप एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए हम आपके लिए ये मैथ के क्वेश्चन लेके आ रहे हैं। ध्यान दीजिएगा कि चूँकि बहुत जगह आप लोग का एग्ज़ाम चल रहा है और सबका अलग अलग रूटीन है, तो ऐसे में कई जगह पे मैथ का एग्ज़ाम हो चुका है। तो जो मैथ का एग्ज़ाम हो चुका है तो उन क्वेश्चन को भी हम यहाँ पे रिपीट करेंगे। तो आप लोग क्या करिएगा, इन सारे प्रश्न को ध्यान से देख कर जाइएगा। ऐसे में ये क्या है, आपके लिए बहुत ही वी वी आई है और इसको पूरा कंप्लीट करके जाना है। जिनका एग्ज़ाम नहीं हुआ है उनके लिए, और जिनका एग्ज़ाम हो गया वो अपना मिला लेंगे कि उनका कितना सही है कितना नहीं है। याद रहे, हम अभी आपके लिए SUBJECTIVE लेकर आए हैं। इसमें SUBJECTIVE में हम आपको अति लघु उत्तरीय के पंद्रह प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय के चार प्रश्न को सॉल्व करेंगे। objective जो होगा वो मॉर्निंग में आपको हम दे देंगे छः बजे के आसपास। छः बजे के आसपास आपको एक वीडियो मिल जाएगी जिसमें हम आपको सारा का सारा objective सॉल्व करके दे देंगे। तो अभी आपका ये जो सेशन है इसमें आपको याद रखिएगा SUBJECTIVE यानी कहने का मतलब है पचास नंबर का SUBJECTIVE वही सॉल्व करने जा रहे हैं। आप कॉपी कलम तैयार कर लीजिए, एक एक क्वेश्चन बताते जाएंगे। चूँकि अब देखिए, अब यहाँ पे बोर्ड तो मेरे पास अभी है नहीं, आपको मालूम है कि अभी घर आए हुए हैं, तो इसलिए बोर्ड पे सॉल्व नहीं कर पाए, तो इसलिए हमने पीडीएफ के रूप में ही सॉल्व किया है और जल्दी जल्दी आपको समझाते जाएंगे ताकि कम समय में जल्दी जल्दी आपका ये सारा क्वेश्चन जो है महत्वपूर्ण प्रश्न है वो कंप्लीट हो जाए। तो आइए आज का सेशन शुरू करते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे ये रखते हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा इंक को थोड़ा सा हम पतला कर लेते हैं। ये रहा, ये ये चलिए अब चलिए पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे लाते हैं। चलिए पहला प्रश्न जो है वो आपको कहना है, देखिए लघुत्तरीय सेक्शन बी का होगा। सेक्शन बी में लघुत्तरीय प्रश्न में पहला प्रश्न आपसे मान लीजिए ऐसे पूछ दे कि जीरो दशमलव छः रहेगा और इसको कहेगा पी बाई क्यू के रूप में बदले। याद रखिएगा छः पर रेकरिंग लगा रहेगा। तो ऐसे में क्या करना है आपको कि देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, ये प्रश्न हो जाएगा। ये देखिए ये प्रश्न हो गया, अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे। देखिए हम लोग क्या करेंगे, इसको मानेंगे कि माना x बराबर, देखिए जो डाटा दिया है उसको x बराबर हम मान लिए हैं, कितना माने हैं तो जीरो दशमलव छः और छः के ऊपर रेकरिंग है और इसको इक्वेशन एक मान लीजिए। अब देखिए ध्यान से देखिएगा, एक ऊपर आपका रेकरिंग है ना, तो दोनों तरफ कितना से गुना करने पर, दस से गुना करने पर। जैसे ही दोनों तरफ दस से गुना कीजिएगा तो देखिए ये वाला पार्ट कितना हो जाएगा, दस एक्स हो जाएगा, और इधर वाला पार्ट में गुना करिएगा तो छः दशमलव छः हो जाएगा, क्योंकि रेकरिंग है तो एक छः दशमलव किधर चला आएगा, उसको समीकरण आप कितना मान लीजिएगा, दो मान लीजिएगा। अब देखिए समीकरण दो मानने के बाद से आपको क्या करना है, ध्यान देना है। समीकरण दो में से एक को आपको क्या कर लेना है, घटा लेना है। अब देखिए समीकरण एक में से दो को घटाना है तो एक बार समीकरण दो और एक तरह देखिएगा। समीकरण आपका दो जो है यहाँ पे आप गुना किए हैं तो ये बना है, और समीकरण एक यहाँ पे बना है। अब आपको दो में से एक घटाना है तो देखिए दो को हमने लिख दिया दस एक्स और बराबर में छः दशमलव छः, और उसमें से देखिए पहला यानी पहला समीकरण कौन सा है, तो एक्स बराबर जीरो दशमलव छः, ये दोनों को घटा देंगे। घटाएंगे तो यहाँ देखिएगा छः से छः कट के जीरो हो गया, और ये देखिए छः में से जीरो आए तो छः हो जाएगा। दस एक्स में से एक्स घटेगा तो कितना आएगा, नौ एक्स आएगा। अब यहाँ से x का जब मान निकालिएगा तो देखिए x का मान निकालना होगा तो क्या हो जाएगा, ये देखिए नौ गुना में इधर जाएगा तो भाग में चला जाएगा, तो छः बट्टा नौ हो जाएगा, काटिएगा तो दो बट्टा कितना आ जाएगा, तीन, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो ये बहुत ही आसान प्रश्न था, ये आप आसानी से कर लीजिएगा। तो चलिए अब दूसरे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, थोड़ा तेजी में करेंगे क्योंकि बहुत प्रश्न है, आप लोग को ध्यान रखना है। चलिए दूसरा प्रश्न जो है और भी आसान आने वाला है। चलिए दूसरा प्रश्न हम लोग से कर रहा है कि सिद्ध करें कि पाँच प्लस रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। अब देखिए जैसे ही अपरिमेय संख्या का है प्रूफ करने के लिए ना, तो हम लोग इसका उल्टा मान लेते हैं। मान लेते हैं कि ये क्या है, परिमेय संख्या, और परिमेय संख्या को किसके रूप में लिखा जाता है, तो आपको मालूम है कि पी बटा क्यू के रूप में लिखा जाता है। तो हमने लिखा कि पी बटा क्यू बराबर कितना, पाँच प्लस रूट थ्री। अब देखिए पाँच प्लस में इसको इधर लाएंगे तो किसमें जाएगा, माइनस में आ जाएगा, और इधर क्या बच जाएगा, रूट का थ्री बच जाएगा। अब देखिएगा चूंकि परिमेय संख्याओं का घटाव जो होता है वो क्या होता है, परिमेय होता है। जबकि यहाँ देखिए परिमेय संख्या में से परिमेय संख्या घटाएं तो कितना आया, रूट थ्री, और रूट थ्री ये क्या है, अपरिमेय संख्या है। क्योंकि ये क्या है, विरोधाभास है, क्योंकि ये गलत है, ये विरोधाभास है, ये कभी भी अपरिमेय संख्या नहीं हो सकता है। अतः विरोधाभास से हम लोग क्या कहेंगे कि फाइव प्लस रूट थ्री क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, परिमेय संख्या नहीं है। तो ये बहुत ही आसानी से आप क्या कर लीजिएगा, प्रूफ कर लीजिएगा। आपको नोट डाउन करते जाना है तो वीडियो को पॉज करते जाइएगा, कॉपी पे लिख लीजिए या स्क्रीनशॉट आप लेते जाइएगा, ठीक है, इन सारे प्रश्नों का। तो आइए अब नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन के तरफ। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन आपके स्क्रीन पे ये रहा, आपको बताना है, देखिएगा ध्यान समझिएगा, यहाँ पे एक बहुपद दिया हुआ है। बहुपद क्या दिया है, तो A x square minus six x minus six है, और कह रहा है कि इसके शून्यकों का गुणनफल जो है चार है, तो ए का मान निकालिए। अब देखिए ध्यान से समझिएगा, शून्यकों का गुणनफल का सूत्र आप जानते हैं, अल्फा इंटू क्या होता है, बीटा होता है, और इसका फॉर्मूला होता है सी बाई ए होता है। सेम वही फॉर्मूला को हमने यहाँ पे अपनाया है। यहाँ देखिए alpha into beta C by A होता है, क्यों किए, क्योंकि गुणनफल दिया था। अब देखिए गुणनफल के जगह पर कितना लिखना है, चार। तो देखिए अल्फा इंटू बीटा की जगह पर हम क्या लिख दिए, चार। इसका फॉर्मूला होता है सी बाई ए, तो सी का मान देखिए इसमें ध्यान से समझिए, सी का मान कितना होगा, तो यहाँ देखिए सी के जगह पर कितना है, माइनस छः, तो माइनस छः। ए के जगह पर क्या है, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक ए है, तो ए ही रह जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिएगा, तिरछा तिरछे गुना, तो फोर से ए में गुना होगा तो फोर ए हो जाएगा, अब बराबर में माइनस का छः हो जाएगा। ए बराबर क्या हो जाएगा, ध्यान देखिएगा, यहाँ से वो गुना में हो जाएगा। अब देखिए गुना में जब जाएगा तो यहाँ देखिएगा ध्यान से समझिए, ये देखिए ये थोड़ा सा और जूम आउट कम कर देते हैं, ये देखिए अब ध्यान समझिए, ये देखिए फोर गुना में इधर जाएगा तो भाग में चला जाएगा, जैसे ही जाएगा काटिएगा तो ए का मान आ जाएगा माइनस थ्री बाई टू और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो ये भी बहुत आसान प्रश्न था। आइए क्वेश्चन नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर चार आ गया, समानांतर श्रेणी से संबंधित है। समानांतर श्रेणी से संबंधित है तो प्रश्न को थोड़ा ध्यान से पढ़ लीजिए। कह रहे समानांतर श्रेणी में तीन आठ तेरह अठारह तेईस ये पद दिया है, कह रहे कि पंद्रहवां पद क्या होगा। ये तो बड़ा आसान है, पंद्रहवां पद पूछा है, आप पहले एपी को लिख दीजिए। ये हमारा क्या हो गया जी, एपी हो गया। अब एपी को आप लिख दीजिए तो ये पहला पद जो होता है वो ए होता है, आपको भी मालूम है। अब इसका डी निकालेंगे तो आपको मालूम है आठ में से क्या घटाएंगे, तीन, तो पाँच हमारा क्या हो गया, डी हो गया। एन कितना दिया, तो ध्यान देखिए पंद्रहवा, तो एन बराबर पंद्रह। अब एन का फॉर्मूला लगाइएगा, एन बराबर A plus N minus one into D, ये फॉर्मूला होता है। अब देखिए ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे हम इस सबका मान रखते जाएंगे। अब जैसे ही मान रखिएगा तो ए फिफ्टीन का मान निकालना है, ए का मान कितना है तीन प्लस डी माइन, ये देखिए एन माइनस वन है तो पंद्रह माइनस वन, और डी का मान कितना है पाँच, तो पाँच रख दिए। अब देखिए यहाँ घटाइएगा तो चौदह और पाँच, चौदह पच्चीस कितना हो जाता है सत्तर हो जाएगा, और तीन इधर का तो जुड़ जाएगा तो सत्तर और तीन कितना होगा तिहत्तर, यानी ए पंद्रह का मान कितना हो जाएगा तिहत्तर। तो ये था आपका कितना प्रश्न, तो प्रश्न क्या हो गया चार, तो अब चार हो गया है। नेक्स्ट आगे तरफ बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच जो है वो आपका आ चुका है, याद रखिएगा ट्रीगो से। तो ट्रीगो से तो बहुत आसान आसान प्रश्न देता है, आपको भी मालूम है। चलिए ट्रीगो का जो पहला प्रश्न है ये देखिए, इसका कह रहा है कि मान निकालना है, सॉल्व करना है। देखिए आपको कुछ नहीं करना है, सबका मान रखते जाना है। जैसे एग्जाम में इस तरह का प्रश्न आएगा आपको मान रखना है। साइन तीस डिग्री तो उसका मान एक बटा दो, टेन पैंतालीस वन तो वन रख दिए। देखिए कॉसेक साठ तो टू बाई रूट थ्री तो उसको रख दिए। फिर देखिएगा सेक तीस डिग्री है तो सेक तीस डिग्री का मान रखे, कॉस साठ डिग्री तो कॉस साठ डिग्री का मान रखे, कॉट पैंतालीस तो उसका मान रख दिए। अब देखिए ध्यान से देखिए, इन दोनों को एक साथ जोड़ लीजिए तो एक बटा दो और एक को जोड़िएगा तो कितना होता है तीन बटा दो हो जाता है, और माइनस में ये जो है उसको वहीं रहने दीजिए। चलिए यहाँ देखिएगा इस दोनों को जोड़ेंगे तो तीन बटा दो हो जाएगा, इसको सेम टू सेम रख दीजिएगा। अब देखिए फिर ये वाला पार्ट को देखिए वन बाई टू और वन को जोड़ेंगे तो थ्री बाई टू और इसको आप लास्ट में लिख दीजिए। अब देखिए सेम टू सेम इसको पलट दिए केवल, ये देखिएगा ये पहले लिख दिए तो जैसे आप कंफ्यूज आप मत होइएगा, इसको कर लिए। अब देखिए उसके बाद से आप बट्टा का जोड़ आता है ना, सेम बट्टा का जोड़ आपको करते जाना है। तो देखिए यहाँ पे आप अगर बट्टा का जोड़ करिएगा तो इन दोनों का एलसीएम लीजिएगा तो टू रूट थ्री हो जाएगा। यहाँ देखिए रूट थ्री से ऊपर में तीन में गुना होगा तो थ्री रूट थ्री हो जाएगा। ये देखिए यहाँ टू से टू में गुना आ जाएगा तो फोर हो जाएगा। सेम नीचे करिएगा। अब देखिए यहाँ आपको ध्यान रखना, नज़दीक नज़दीक वाले के साथ गुना होता है, दूर वाला दूर के साथ, तो इस कंडीशन में टू रूट थ्री से two root three cancel out हो जाएगा। ऊपर में बचेगा three root three minus four और नीचे में बचेगा three root three plus four. अब जैसे ही यहाँ पर आएगा तो आपको याद आ जाएगा हर परिमेयकरण, और हर परिमेयकरण में आपको मालूम है कि नीचे वाले का चिन्ह बदल के ऊपर नीचे गुना कर देते हैं। तो देखिए यहाँ प्लस है तो इस कंडीशन में प्लस वाला है तो माइनस करके ऊपर में और नीचे में हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। ये चुनाव वाला ना इतना प्रचार कर रहा है ना, रुक जाइए हम आपको बताते हैं एक सेकेंड। ये परेशान करके रख दिया है सब चुनाव वाला, इतना प्रचार कर रहा है कि।
चलिए आइए इसको सॉल्व करते हैं। ये सब चुनाव वाला जीने नहीं दे रहा है, इतना प्रचार कर रहा है ना, सर में दर्द कर दिया है सब। अब देखिए यहाँ पे आप अगर हर परिमेयकरण करिएगा ना तो देखिए यहाँ पे प्लस था तो इसी नंबर से सेम टू सेम ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई होता है, केवल साइन को चेंज कर दिए, प्लस था तो माइनस करके मल्टीप्लाई कर दिए। अब मल्टीप्लाई करिएगा तो ध्यान से देखिएगा ये दो बार माइनस माइनस वाला है तो ये होल स्क्वायर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर। और यहाँ देखिएगा ए प्लस बी और यहाँ पे ए माइनस बी, तो इसके फॉर्मूला पे बैठेगा तो A square minus B square का फॉर्मूला बैठा देंगे तो थ्री रूट थ्री का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर हो जाएगा। इस कंडीशन में देखिएगा इसको तोड़ेंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर पर, तो ए स्क्वायर आपको याद होना चाहिए plus B square minus two A B पर करेंगे तो देखिए थ्री तीन रूट तीन को करिएगा ना तो सत्ताईस होता है, चार का स्क्वायर कितना होता है सोलह होता है, और इन ए बी करिएगा टू ए बी करिएगा तो देखिएगा गुना करिएगा तो आपका कितना आ जाएगा चौबीस रूट तीन आ जाएगा। ऐसे ही नीचे वाला का स्क्वायर करिएगा तो तीन त्री का नौ और नौ त्री कितना होता है सत्ताईस हो जाएगा, चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, देखिए ध्यान से समझिएगा, सत्ताईस और सोलह को जोड़ेंगे तो कितना होगा तैंतालीस हो जाएगा, माइनस चौबीस रूट तीन और यहाँ से घटा लीजिएगा तो क्या हो जाएगा ग्यारह, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो ये केवल सॉल्व करना था आपको, बस आप एक बार सरसरी नज़र से एक बार फिर से प्रश्न को देख लीजिएगा, बस ट्रिक थोड़ा सा यहाँ पे आप याद रखिएगा, ये वाला जो पार्ट है ना यहाँ पे जब आप सॉल्व करिएगा ये वाला पार्ट, तो जैसे ही यहाँ पे करिएगा तो ये three by two three by two में जरूर चेंज कर लीजिएगा और एक साथ कर लीजिएगा ताकि फ़ायदा हो एक जैसा हो जाएगा। तो ये बहुत आसान प्रश्न था, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। तो ये था क्वेश्चन नंबर पाँच। अब क्वेश्चन नंबर छः की तरफ बढ़ जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर छः आ गया है, बहुत आसान है ये भी आपके लिए। देखिए ये आ गया क्षेत्रमिति से, क्षेत्रमिति से है, देख लेते हैं। कह रहा है कि किसी वृत्त की परिधि जो है वो 22 सेंटीमीटर है, तो इसके चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना है। अब देखिए परिधि दिया है, परिधि का फॉर्मूला क्या होता है टू पाई आर होता है, तो टू पाई आर बराबर बाईस दिया है, तो दो गुना बाईस, ये देखिए पाई का मान कितना होता है बाईस बटा सात, आर को आर रहने दीजिए, बराबर में बाईस दिया हुआ है। आर का मान निकालना है तो ये देखिए इतना पार्ट गुना में इधर जाएगा तो भाग में, और भाग में जाता है तो पलट जाता है, तो उस कंडीशन में देखिए बाईस से बाईस क्या हो जाएगा कैंसिल आउट हो जाएगा, आर बराबर हो जाएगा सात बटा दो। अब आर बराबर सात बटा जब दो आ जाएगा ना तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल अब निकालना है। अब जरा ध्यान से देखिएगा, चतुर्थांश के क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है one by four pi r square, ये चीज़ याद रखिएगा। चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या होता है one by four pi r square होता है, और उस कंडीशन में आप सबका मान रखिएगा, आर स्क्वायर है तो दो बार सात बटा दो, सात बटा दो रखें। ये देखिए एक सात से एक सात क्या हो गया कैंसिल हो गया, दो से बाईस से ग्यारह बार में कैंसिल हो गया। अब तो कुछ कटने वाला है नहीं तो गुना कर देंगे, ग्यारह से सात में करेंगे तो सतहत्तर हो जाएगा और चार से दो में करेंगे तो आठ हो जाएगा। अब इसको आप यहाँ पे भी सेंटीमीटर स्क्वायर लिख लीजिए, ये भी आंसर सही है। मन कर तो फ्रैक्शन में चेंज कर लीजिए, तो देखिए नौ है बहत्तर और बहत्तर और पाँच सतहत्तर होता है, तो इस कंडीशन में आप मिक्स फ्रैक्शन में भी आंसर ला सकते हैं। तो ये भी आसान प्रश्न था, बस आपको क्या करना है आर का मान निकालना था, थोड़ा बहुत ध्यान से देख लीजिएगा, एक बार स्क्रीनशॉट लेना तो ले लीजिए, नोट डाउन कर रहे हैं तो आपको आराम से वीडियो को पॉज करिए और पॉज करके इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ जाते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर सात आपके स्क्रीन पे आ चुका है।
क्वेश्चन नंबर सात जो है वो वृत्त चैप्टर से संबंधित है। थोड़ा सा यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, वृत्त से संबंधित चैप्टर है। तो यहाँ पे कह रहा है कि एक बाह्य बिंदु ए जो है वो वृत्त के केंद्र से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर है और वृत्त पर स्पर्श रेखा की लंबाई 8 सेंटीमीटर है, तो वृत्त की त्रिज्या निकालना। ये देखिए, मान लीजिए कि ये बिंदु ए है, ये देखिए केंद्र से इसकी दूरी कितनी है, 10 सेंटीमीटर है और इस बिंदु से स्पर्श रेखा खींच रहे हैं तो 8 सेंटीमीटर का हो रहा है। अब ध्यान से देखिएगा ना, तो एक थ्योरम होता है कि स्पर्श रेखा पर खींची गई जो हमारी, मान लीजिए कि ये त्रिज्या पर खींची गई स्पर्श रेखा जो होती है ना, ये दोनों मिलकर कितना डिग्री का एंगल बनाता है, 90 डिग्री का एंगल बनाता है। तो जैसे ही यहाँ पे 90 डिग्री का कोण बनेगा तो ये समकोण त्रिभुज हो जाएगा। तो देखिए वही हमने डाटा यहाँ पे भी लिखा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, ओबी जो है ए बी पर क्या हो जाएगा, समकोण हो जाएगा, यानी 90 डिग्री का कोण बनाएगा। और 90 डिग्री का कोण बनाएगा तो आपको मालूम है कि ये क्या होता है, हाइपोटेनस होता है, यानी जिसको आप कर्ण कहते हैं। और ये मान लीजिए आधार मान लीजिए, चाहे लंब मान लीजिए, तो एक भुजा निकालना है तो लंबे मान लेते हैं, तो लंब क्या है, ओ बी। तो ओ बी बराबर क्या होता है, रूट अंडर कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर, ये फॉर्मूला आप पढ़े हैं। तो उस कंडीशन में देखिए ओ बी बराबर कर्ण का स्क्वायर लिए तो 10 का स्क्वायर और माइनस 8 का स्क्वायर आधार का स्क्वायर, 10 का स्क्वायर 100 होता है, 8 का स्क्वायर चौंसठ होता है, घटाइएगा तो 36, 36 का वर्गमूल 6, यानी ओ बी का मान कितना आ गया, 6 आ गया। तो ये भी बस बहुत ही आसान है, बस आपको थोड़ा सा यहाँ पे ये थ्योरम याद रखिएगा कि भाई ये जो वृत्त का फिगर होता है ये ध्यान में रखिएगा, ये वाला फिगर, ये वाला फिगर ध्यान में रखिएगा, और इतना याद रखिएगा कि ये नब्बे डिग्री का कोण बनाता है, 10 सेंटीमीटर जो होगा कर्ण होगा, 8 सेंटीमीटर आधार बनेगा। और आराम से आप क्या कर लीजिएगा, बना लीजिएगा। तो एक बार सरसरी नजर देख लीजिए एक बार अच्छे ढंग से, फिर आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। चलिए अब आप समझ गए होंगे या नोट डाउन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 आ गया आपके स्क्रीन पे। चलिए थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर 8 जो है आपके स्क्रीन पे आ चुका है। करें कि उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात करें जो बिंदु चार कोमा माइनस तीन और आठ कोमा पाँच को जोड़ने वाली रेखाखंड को तीन अनुपात एक में अनु क्या करता है, अंतः विभाजित करता है। अब देखिए विभाजन वाला फॉर्मूला आपको याद होगा, तो चलिए हम उसी फॉर्मूला पर बनाएंगे। ए का मान रख देते हैं कि ए का निर्देशांक कितना है, चार कोमा माइनस तीन है, और बी का मान लीजिए निर्देशांक आठ कोमा पाँच है। अब देखिएगा, अब यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है, एक्स वन एक्स टू का मान आपको निकालने आता होगा। तो चलिए ये आपको मालूम है कि पहला पार्ट जो होता है एक्स वन होता है तो एक्स वन लिख दिए, ये वाई वन होता है तो वाई वन लिख दिए, ये एक्स टू होता है तो एक्स टू लिख दिए, ये वाई टू होता है तो वाई टू लिख दिए। अब देखिए जो अनुपात होता है उसको एम वन और एम टू आप मान सकते हैं, तो तीन अनुपात कितना है, एक है, तो ये हमारा एम वन हो गया, ये हमारा एम टू हो गया। अब जो निर्देशांक बिंदु निकालना होता है ना, उसका फॉर्मूला होता है, क्या फॉर्मूला होता है तो जरा ध्यान रखिएगा। फॉर्मूला होता है x बराबर M one X two plus M two X one बट्टा M one plus M two. एक फार्मूला एक्स निर्देशांक के लिए ये होता है और जस्ट नीचे हम आपको वाई निर्देशांक का बताते हैं। इसका तरीका याद रखिएगा, कुछ नहीं करना है आपको, एम एक्स लिख दीजिए प्लस फिर आप लिखिए एम एक्स, दो बार एम एक्स लिखिए। आ देखिए बारह इक्कीस, आपको ध्यान से देखिएगा ना, तो देखिए बारह और इक्कीस लिखा है और नीचे भी जाइएगा ना तो बारह लिखा है। ये मेरा बर्थडे याद रखिए, उसी से फॉर्मूला बन जाएगा। बारह यानी दिसंबर में कितना तारीख को, इक्कीस तारीख को मेरा बर्थडे याद रखिएगा, सर का बर्थडे, तुरंत यहाँ बारह इक्कीस बारह इक्कीस बैठा दीजिए, फॉर्मूला तैयार हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, सारा मान ला के रखना है। तो एम वन का मान तीन, एक्स टू का मान आठ, एम टू का मान वन, और देखिए एक्स टू एक्स वन का मान चार, और नीचे में M one plus M two है तो तीन प्लस एक, ऊपर वाला गुना करिए, आठ थ्री का चौबीस, चार एकम चार और बट्टा में चार, तो चौबीस चार अट्ठाईस बट्टा चार काटेंगे तो कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। अब देखिए ये हो गया एक्स का निर्देशांक। अब वाई का निर्देशांक निकालना है तो चलिए आइए वाई का निर्देशांक निकालते हैं। अब देखिए वाई का निर्देशांक निकालना तो फार्मूला सेम टू सेम ही रहेगा। यहाँ देखिए जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ वाई कर लीजिए। फिर देखिए क्या बैठा दिए, बारह इक्कीस बारह, देखिए मेरा बर्थडे वाला याद रखिए, फार्मूला तैयार हो जाएगा। फिर आपको एम वन का मान रखना है, वाई टू का, एम टू का, वाई वन का, और M one plus Y two, M one plus M two हो जाएगा। अब गुना करिए, पाँच में तीन से गुना करिएगा तो पंद्रह, माइनस तीन से एक में करिएगा तो माइनस तीन, अब बट्टा में कितना हो जाएगा तीन एक चार, अब पंद्रह में से तीन गया बारह, अब बट्टा में चार, तो चार तिया बारह, तो देखिए तीन बार में कट गया। अब देखिए ध्यान से देखिएगा, एक्स का निर्देशांक आप यहाँ पे ये देखिए एक्स का निर्देशांक यहाँ दिख ही रहा है, एक्स का निर्देशांक सात आ गया, वाई का निर्देशांक तीन आ गया, तो आंसर कितना हो जाएगा सात कोमा तीन, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो एकदम फॉर्मूला पे आपको दिया है, कुछ नहीं करना है, हमने कहीं भी कुछ यहाँ पे एक्स्ट्रा पार्ट नहीं किया है, बस फॉर्मूला बैठाए हैं और सॉल्व कर दिए हैं। तो आप इसको कॉपी पे नोट डाउन जरूर करते जाइएगा, एक बार बना लीजिएगा, बना के जाइएगा, आपको हंड्रेड परसेंट आपको सहूलियत होगा आपको क्वेश्चन बनाने में। तो आइए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ आपके स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन नंबर नौ जो है ये आपका भी क्षेत्रमिति से संबंधित है। आपको यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि यदि किसी वृत्त की ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर है और वक्र में जो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल है वो दो सौ चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो इसका आयतन निकालिए। देखिए बहुत आसान है, बहुत लंबा चौड़ा मत खींचिएगा। देखिए कैसे बनाइएगा, बेलन की ऊंचाई चौदह, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल दो सौ चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर। वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, तो टू पाई आर स्क्वायर, हम लगा दिए टू पाई आर स्क्वायर बराबर में कितना, तो दो सौ चौंसठ। अब देखिए यहाँ तो टू जो गुना में इधर भाग में भेज दीजिए तो कटेगा तो एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो आपको कहेगा सर यहाँ आर का मान निकाल लीजिए, हम बोले नहीं रुको थोड़ा सा रुकिए, सब्र कीजिए, देखिए कितना आसान हो जाएगा। आपके पास याद रखिएगा पाई आर स्क्वायर का मान आ चुका है एक सौ बत्तीस। आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, तो आपको मालूम है पाई आर स्क्वायर एच होता है। अब देखिए पाई आर स्क्वायर एच और पाई आर स्क्वायर का तो मान आपके पास एक सौ बत्तीस है, तो तुरंत एक सौ बत्तीस रखे, एच का मान चौदह रखे, गुना करें एक हज़ार आठ सौ अड़तालीस सेंटीमीटर क्यूब आंसर। तो देखिए कितना आसान हो गया, कहाँ से, केवल पाई आर स्क्वायर का मान रखने से। अगर यहीं पे आप क्या करते, पाई का मान रखते, फिर आर का मान निकालते, फिर पुट करते, बहुत लेंदी बनता, बहुत लेंदी बनता। और आप कहते हैं कि सर दो नंबर का प्रश्न बहुत हार्ड पूछा है। देखिए दो नंबर का प्रश्न हार्ड नहीं पूछा है, आपके बनाने का तरीका जो होना चाहिए वो आसान होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन नंबर नौ था, उम्मीद करते हैं ये समझ में आपको आ गया होगा। अब नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर दस की तरफ बढ़ जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर दस आ गया है एपी से संबंधित, और एपी का प्रश्न का तो आप लोग धज्जियां उड़ा दीजिएगा, हमको मालूम है। चलिए क्वेश्चन है आठ के प्रथम पंद्रह गुणजों का योगफल निकालना है, ध्यान दीजिएगा। तो आठ का गुणज कौन कौन होता है, तो आठ, सोलह, त्रिका चौबीस, बत्तीस, चालीस, ऐसे कर कर ज़्यादा आगे चल देना, चलते जाना है। अब देखिए ए का मान कितना होगा, आठ हो जाएगा। डी का मान निकालना होगा तो सोलह में से आठ घटाइएगा, आठ हो जाएगा। एन का मान कितना दिया है, पंद्रह, एन पंद्रह गुणज है, पंद्रह हो जाएगा। एस एन का फॉर्मूला लगाइए, एस एन बराबर फॉर्मूला क्या होता है, N by two into two A plus N minus one into D होता है। अब देखिए जैसे ही आप फॉर्मूला लगाइएगा, आप देखिए एस फिफ्टीन हो जाएगा, जहां एन है वहां हमने पंद्रह रखा, ए का मान आठ रखा, फिर पंद्रह एन का मान डी का मान आठ रखा। अब इसको आप सॉल्व करिए, आठ दूना सोलह, चौदह और गुना आठ करिएगा तो एक सौ बारह हो जाएगा। और उस कंडीशन में दोनों को जोड़ डालिए, जैसे ही जोड़िएगा तो देखिए पंद्रह बट्टा दो और गुना एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा, और काटिएगा तो ये कितना आ जाएगा सॉल्व करने पर नौ सौ साठ, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, बस फॉर्मूला जो है उसको ध्यान से देखते जाना है और बैठा लेना है। फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, आपका ये जो प्रश्न होगा वो आसानी से क्या हो जाएगा, बन जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर दस भी आसान था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके सामने आ चुका है। ये भी एपी से संबंधित है। कह रहा है कि किसी समानांतर श्रेणी का दूसरा पद तेरह है, पांचवा पद पच्चीस है, तो सत्रहवां पद क्या? अरे भाई ये तो बड़ा आसान आ गया। चलिए दूसरा पद तो आप लोग जानते हैं, इसको लिख सकते हैं ए प्लस डी बराबर तेरह, पांचवा पद पच्चीस तो इसको लिख सकते हैं ए प्लस फोर डी बराबर पच्चीस। अब देखिए दो समीकरण हमने सिखलाया कि घटा दीजिएगा, तो समीकरण दो में से एक को घटा दीजिए, तो दो देखिए क्या है, ए प्लस फोर डी बराबर पच्चीस, आई एक नंबर समीकरण क्या है, ए प्लस डी बराबर तेरह। अब आपको घटा देना है। अब जैसे ही इसमें से घटाइएगा तो देखिएगा क्या हो जाएगा, फोर डी में से वे को डी घटेगा तो थ्री डी, और पच्चीस में से तेरह घटेगा तो बारह, तो डी का बराबर देखिए गुना में तो इधर भाग में जाएगा तो कट के आ गया चार। अब डी का मान चार आ गया। अब डी का मान कहाँ रखिए, समीकरण एक में रखिए। तो जैसे ही देखिए समीकरण एक क्या था, तो ए प्लस डी बराबर तेरह था, तो डी के जगह पर हमने चार रखा तो पता चलेगा क्या, यहाँ देखिएगा चार को इधर है तो जोड़ में है, उधर भेजेंगे तो कहाँ चल जाएगा, बराबर के ये रहा। देखिए प्लस में इधर जाएगा तो घटाव में चला गया, तो तेरह घटाव चार यानी नौ हो गया। ए का मान किसका कितना आ गया, नौ। अब सत्रह का मान निकालना है, यानी ए सत्रह, फॉर्मूला बताए हैं ए प्लस सोलह डी, तुरंत ए प्लस सोलह डी लगाइए, ए के जगह पे नौ, सोलह गुण डी के जगह पर चार, क्योंकि आप डी का मान चार निकाले थे। अब जैसे करिएगा तो सोलह चौका चौंसठ और चौंसठ में नौ जोड़िएगा तो हो जाएगा तिहत्तर, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो देखिए इसमें भी हमने कहीं से भी कुछ एक्स्ट्रा पार्ट नहीं किया है, बस आप समीकरण बनाना सीख जाइएगा, बन जाएगा। तो इसको कॉपी पे नोट डाउन करिएगा, जब नहीं समझ में आए तो एक दो बार जरूर देखिएगा और देखने के बाद से आप हमको जरूर बताइएगा। चलिए तो यहाँ तक आप लोग को उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। ये होता क्वेश्चन नंबर ग्यारह। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह आपके स्क्रीन पे आ चुका है और क्वेश्चन नंबर बारह जो है ना वो प्रायिकता से संबंधित है। आपको प्रायिकता में क्या करना है, कह रहा है कि एक बक्से में तीन नीले, दो सफ़ेद और चार जो है लाल कंचे हैं। बक्सा में से एक बॉल निकाला रहा है, निकाल रहा है और कह रहा है कि उसके सफ़ेद होने की प्रायिकता क्या होगी। तो देखिए बहुत आसान प्रश्न है, बहुत आसान।
बहुत आसान है, एकदम आसानी से आप समझिएगा। देखिए संभव परिणाम की संख्या कितनी होगी, तो देखिए तीन बॉल था, दो बॉल था, चार बॉल था, तो सबको जोड़ दीजिए तो टोटल मिलाकर नौ हो गया। सफेद कंचे के लिए अनुकूल परिणाम कितना था, तो दो। कहाँ से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, एक बार प्रश्न को पढ़िएगा। यहाँ देखिए सफेद जो बॉल है वो सफेद बॉल कितना है, दो है, तो इसीलिए वो संभव परिणाम हमने कितना माना, दो मान लिया है। अब देखिएगा तो पी डब्ल्यू यानी पी डब्ल्यू का मतलब व्हाइट, यानी प्रायिकता जब निकालेंगे व्हाइट वाला का, तो देखिए इसका जो परिणाम रहेगा उसको ऊपर लिखेंगे और टोटल परिणाम को नीचे लिखेंगे, तो दो बट्टा नौ हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। कितना आसान है, कितना आसान है, बस आप समझते जाइए और आराम से अगर एग्जाम में इस तरह का प्रश्न आता है तो आप उसको सॉल्व करके आइएगा। चलिए आपको बताते चले, आप अगर पहला पहला वीडियो देखेंगे तो उसमें आपको मालूम होगा कि लघु उत्तरीय तीस प्रश्न आता है, जिसमें से मात्र पंद्रह को प्रश्न को सॉल्व करना होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह जो है वो आ चुका है आपके स्क्रीन पर, और ये देखिएगा ये प्रश्न जो कह रहा है कि आठ सेंटीमीटर भुजा वाले दो घन को बराबर जोड़ा जाता है और बराबर से जोड़ कर घनाभ बना दिया जाता है, परिणामी घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, घन की भुजा आठ सेंटीमीटर है ना, देखिए जब भी दो को घन को जोड़ा जाता है ना, तो ये देखिए अगर दो घन को जोड़ेंगे तो इसका लंबाई जो होगा ना वो आठ और आठ मिलकर सोलह हो जाएगा, इस चीज़ को याद रखिएगा। चौड़ाई में भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा और ऊंचाई में भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो इसीलिए हमने लंबाई को आठ प्लस आठ लिख लिया, क्योंकि सोलह, क्योंकि दो घन को क्या किया गया है, जोड़ा गया है। चौड़ाई आठ सेंटीमीटर, ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है। अब देखिएगा घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, अब घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है two into L B plus H B plus H L. अब देखिएगा हमने कुछ नहीं किया, सारा मान यहाँ पे हमने बैठा दिया है। अब जैसे ही आप सारा मान बैठाइएगा, आप लोग खुद से मान बैठा लीजिएगा। देखिए दो फार्मूला का और एल बी और एच और एच बी सबका मान रखे हैं, सॉल्व किए हैं, सॉल्व करने पाया है 640 सेंटीमीटर स्क्वायर, यही आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए इस तरह का कैलकुलेशन जो है ना उसको आप सॉल्व खुद से कर लीजिएगा, क्योंकि अब आप सोचिएगा कि एक एक कैलकुलेशन करें तो देखिए चूंकि बोर्ड पे नहीं पढ़ा रहे हैं, बोर्ड रहता तो आपको एकदम आराम आराम से समझाते। आपको थोड़ा सा एग्जाम की दृष्टि से पढ़ना है तो थोड़ा फास्ट पढ़ लीजिए, आप लोग बाद में हमसे इसको बोर्ड पे सॉल्व करवा लीजिएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह तो एकदम आसान आ गया है। आपसे पूछ दिया है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके इसका मौसा निकालना है। तो देखिए यहाँ पे मौसा वाला में एक ही कंडीशन याद रखिएगा, जो बड़ा रहेगा उसको बगल में लिख दीजिएगा, जो छोटा है उससे भाग दीजिएगा। तो एक सौ छियानवे से जब भाग दीजिएगा ना तो एक सौ पंचानवे बार में ये कट जाएगा और शेष कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। जैसे ही शेष जीरो आता है तो जिससे कटता है वही एच सी एफ हो जाता है। तो एक सौ छियानवे से कटा है तो एक सौ छियानवे हमारा एच सी एफ हो गया। कितना आसान, बोलिए, दो लाइन में ये क्वेश्चन सॉल्व, दो लाइन में क्वेश्चन सॉल्व हो गया है। तो आइए अब पंद्रह नंबर की तरफ बढ़ते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आ गया है ट्रिग्नोमेट्री से, प्रूफ करने वाला है। प्रूफ करने वाले को तो हमने पहले ही कहा इसका धजिया तोड़ दिया की जाए। चलिए आइए देखिए sec A plus tan A और ब्रैकेट में है वन माइनस साइन ए और सॉल्व करके लाना है कॉस ए। हमने आपको पहले से सिखला डाला है, जब भी नजर आए एल एच एस तो उसको साइन और कॉस में तोड़ दीजिएगा। तो सेक का क्या होता है वन बाई कॉस, टेन का क्या होता है साइन बट्टा कॉस और वन बाई साइन ए रहने दीजिए। ये देखिए इसको एलसीएम लेंगे तो कॉस हो जाएगा, तो ये देखिए वन प्लस साइन ए और ये उसको ब्रैकेट में वन माइनस साइन ए रहेगा।
अब देखिएगा इस दोनों का अगर आप क्या करेंगे, गुना कर दीजिए। गुना करिएगा तो देखिए वन प्लस साइन ए और वन माइनस साइन ए, तो A plus B into A minus B, तो फॉर्मूला क्या होता है, A square minus B square. तो देखिए एक का स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर का स्क्वायर कर दिए और बटा में क्या हो गया, कॉस ए। अब आपको मालूम है वन माइनस साइन स्क्वायर जो होता है वो कॉस स्क्वायर के बराबर होता है। अब बटा में क्या है, कॉस है, ए को कॉस से ए को कॉस कैंसिल, बटा क्या कॉस ए। और जरा ध्यान से देखिए ना, आपको प्रूफ करके कॉस ए ही लाना था क्या, तो देखिए आराम से हम लोग क्या कर दिए, इसको प्रूफ कर दिए। तो एल एच एस जो है वो किसके बराबर आ चुका है, आर एच एस के बराबर आ चुका है। तो ये भी ट्रिगो का बड़ा आसान प्रश्न था, इसको हमने सॉल्व कर दिया है। तो ये देखिए ये था लघु उत्तरीय के पंद्रह प्रश्न, लघु उत्तरीय का जो पंद्रह प्रश्न था उसको हमने सॉल्व कर दिया है। तो अब आप लोग अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो जल्दी से आप लोग लाइक करिए। आज तो ईमानदारी से सभी लोग लाइक करेंगे, जितने लोग देख रहे हैं सभी लोग आप लोग लाइक करिएगा, अपने दोस्त लोग को शेयर कीजिएगा। ये आपका आज का काम रहेगा। आज ज़रूर आप इसको लाइक करिएगा क्योंकि बहुत मेहनत लगा है, बहुत मेहनत से बनाए हैं सारे वीडियोस को आपके लिए। तो चलिए इसके बाद से आप लोग लाइक कर दिए होंगे। अब हम आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की तरफ ले चलते हैं, जहां चार प्रश्न आपके दीर्घ उत्तरीय के हम लोग सॉल्व करेंगे। तो चलिए आ चुके हैं हम लोग सेकंड सेशन में, यानी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो है वहां पे। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में आठ प्रश्न आपसे पूछता है, जिसमें से चार प्रश्न को आपको सॉल्व करना होता है। हम चार महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं, इन चार महत्वपूर्ण प्रश्नों को आप समझते चलिएगा। चलिए देखिए पहला प्रश्न जो कह रहा है, कह रहा है कि यदि किसी भिन्न के अंश और हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो वह नौ बटा ग्यारह हो जाती है। यदि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो पाँच बटा छः हो जाती है। तो भिन्न क्या है, तो आपको कुछ नहीं करना है, आप यहाँ पे अंश और हर मान लीजिए। तो देखिएगा ध्यान से समझिएगा, हम लोग माना अंश एक्स और हर मान लिए वाई, तो भिन्न क्या बनेगा, एक्स बटा वाई। अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि अंश और हर दोनों में दो जोड़ दीजिए, तो देखिए दोनों में हम दो जोड़ दिए और कह रहा है किसके बराबर हो जाएगा, तो नौ बटा ग्यारह, तो बराबर नौ बटा ग्यारह। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिए, तिरछा तिरछी गुना, तो देखिए इससे करिएगा तो ग्यारह एक्स, फिर ग्यारह दूना बाईस, ये देखिए नौ से वाई में करिएगा तो नौ वाई, नौ से दो में करिएगा तो अठारह हो जाएगा। नौ वाई को बराबर किधर लाइए तो माइनस में हो जाएगा, ये प्लस में तो इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, घटाइएगा तो देखिए क्या आएगा, ग्यारह एक्स माइनस वाई बराबर में चार। आपको अभी यहीं तक याद रखना है, ये वाला पार्ट अभी मत याद रखिएगा, आप कंफ्यूज हो जाइएगा। इतना कंप्लीट, ये समीकरण कितना बन जाएगा, एक बन जाएगा। अब ये मत पूछिएगा छः सर, छः हम बताते हैं कहाँ से आया। अब देखिए उसके आगे बढ़ते हैं, पुनः प्रश्न जो कह रहा है ना, ध्यान समझिएगा, पुनः प्रश्न कह रहा है कि आप ध्यान दीजिएगा कि अंश और हर में तीन जोड़ दें तो भिन्न पाँच बटा छः हो जाती है। तो हम फिर से अंश में तीन जोड़े, हर में तीन जोड़े और पाँच बटा छः कर दिए। फिर आपको यहाँ करना है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तिरछा तिरछे गुना, तो छः से एक्स में करिएगा तो छः एक्स, छः से तीन में करिएगा तो अठारह, पाँच से वाई में करिएगा तो पाँच वाई, पाँच से तीन में करिएगा तो पंद्रह। अब देखिए प्लस में इसको है तो इधर लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा छः एक्स माइनस पाँच वाई, और ये इसको इधर ले जाएंगे तो माइनस हो जाएगा, घटाएंगे तो छः एक्स माइनस पाँच वाई बराबर माइनस का तीन आ जाएगा, समीकरण दो। अब आप यहाँ पे माइनस ग्यारह, ये सॉरी ग्यारह जो गुना किए हैं उसको दिमाग में मत रखिएगा।
अब देखिए समीकरण सॉल्व करते समय ध्यान रखना होता है कि पहले पार्ट को हमेशा बराबर करना होता है। तो ध्यान से देखिएगा, पहले पार्ट को बराबर करना है तो यहाँ पे हमारे पास ग्यारह एक्स है और यहाँ पे आपके पास छः एक्स है, तो इसको पलट के हम लोग गुना कर देते हैं। तो इसके छः से इसमें गुना करते हैं और इसके ग्यारह से इसमें गुना करते हैं। तो वही चीज़ हम यहाँ पे किए हैं। देखिए ध्यान से समझिए, अब अब आपको समझ में आ जाएगा कि समीकरण दो में छः, एक में छः से और समीकरण दो में कितना से, ग्यारह से गुना कर एक में से दो को घटा दीजिए समीकरण को। तो देखिए इसमें हम गुना किए कितना से, छः से, और इस समीकरण में किए हैं ग्यारह से गुना। अब देखिए गुना करेंगे और दोनों को घटाएंगे, तो ध्यान से देखिए ग्यारह में एक्स में छः से करिएगा तो छियासठ एक्स होगा, नौ से चौवन में, तो उसी को हम आगे दिखाते हैं। देखिए गुना डायरेक्ट हम कर दिए, आप कॉपी पर लिख लीजिएगा तब आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि अब स्क्रीन तो है नहीं, बोर्ड तो है नहीं कि आपको समझाए। गुना करने पर हमारा ये आता समीकरण दो और समीकरण एक, और दोनों को जब हम घटाए हैं तो यहाँ देखिएगा यहाँ पे घट के हो गया है y बराबर नौ, y बराबर कितना आ गया है, नौ आ गया है। Y का मान समीकरण एक में रखिएगा और सॉल्व करिएगा तो देखिए नौ और नौ में गुना करिएगा तो कितना होगा, इक्यासी हो जाएगा। और उस कंडीशन में इक्यासी जो है माइनस में इधर जाएगा तो प्लस में, घटाइएगा तो सतहत्तर होगा, और ग्यारह गुना में है तो भाग में चला जाएगा, तो ग्यारह के टेबल में सात बार में सतहत्तर आता है, तो एक्स का मान कितना आ गया, सात आ गया। अब x का भी मान निकल गया, y का भी मान निकल गया, तो उस कंडीशन में भी आप क्या माने थे, x बटा वाई, तो x के जगह पे सात रखिए, y के जगह पे नौ रखिए, भिन्न आपका सात बटा नौ आपका आंसर हो जाएगा। तो एक बार अच्छे ढंग से इसको समझ लीजिए, कॉपी में जरूर लिखिए, बिना लिखे आपसे नहीं बनेगा। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। चलिए क्वेश्चन नंबर जो दो था वो आपके स्क्रीन पे आ गया है, अब आपको सॉल्व करना है। देखिए कह रहा है कि उस चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष दिए हुए हैं। देखिए अब हम यहाँ पे सॉल्व तो कर दिए हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा ये आपको खुद से सॉल्व करना है, ये क्वेश्चन आपको खुद से सॉल्व करना है, क्योंकि इसमें एक्स वन एक्स टू बहुत ज़्यादा डाटा लेना रहता है। फिर भी हम फिगर बना दिए हैं, आप समझ जाइए, केवल समझ के आप लोग बना लीजिएगा। देखिए यहाँ पे कम समी, यहाँ पे क्या करें, चतुर्भुज ले लिए हैं, ए बी सी और डी माने और सबका निर्देशांक हम रख दिए हैं, निर्देशांक रख लिए। यहाँ देखिए ए से सी को मिलाइएगा तो दो गो त्रिभुज बनेगा। देखिए एक त्रिभुज ये और एक त्रिभुज ये, दो त्रिभुज बना, दोनों का क्षेत्रफल निकालिए और दोनों को जोड़ दीजिएगा, चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकल जाएगा। आपको मालूम है कि यहाँ पे देखिए हमने कहा है ए से सी को मिलाया, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, तो देखिए ए बी सी ये वाला पार्ट बन रहा है ना, ये देखिए त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। और आपको मालूम है ए बी सी का जब क्षेत्रफल लीजिएगा तो यहाँ पे देखिए X one X two X three Y one Y two Y three, ये डाटा काम करेगा, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। और उस कंडीशन में आपको त्रिभुज का फॉर्मूला यहाँ पे लिख दिया क्षेत्रफल का, और क्या होता है एक बट्टा दो X one into Y two minus Y three, फिर plus X two Y three minus Y one plus X three Y one minus Y two. और इस फार्मूला पे हमने सारे मान को रख दिया है, और रखने के बाद से जब हम सॉल्व किए हैं, आप खुद से सॉल्व कीजिएगा। देखिए यहाँ पे हम ये सारा चीज़ नहीं सॉल्व करने वाले हैं, हम यहाँ पे सॉल्व कर दिए, आप लिख लीजिए और अच्छे ढंग से समझ जाइएगा। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो इक्कीस बटा दो आएगा। ऐसे ही जब आप दूसरे समीकरण को सॉल्व करिएगा, यानी दूसरे आप त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालिएगा तो जब दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालिएगा तो ये आएगा पैंतीस बटा दो, और दोनों त्रिभुज के क्षेत्रफल को हम आपस में जोड़ देंगे और जोड़ेंगे तो हो जाएगा 28 स्क्वायर यूनिट हमारा आंसर आ जाएगा। यही आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो आप कहिएगा सर जी बड़ा शॉर्टकट भाग गए। देखिए ये सब अब बिल्कुल छोटा छोटा पार्ट है तो इसको तुम एकदम आराम आराम से आपको सॉल्व करवाएंगे तब तो एक एक घंटा लग जाएगा, फिर आपके एग्जाम की दृष्टि से नहीं हो पाएगा। तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिए कैसे कैसे हम सॉल्व किए हैं, और फिर आप अपने कॉपी में बनाते जाइएगा, फिर आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे कैसे सर यूज किए हैं। क्लियर? अब आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे ये रहा। चलिए क्वेश्चन आपका ये वन सेकेंड, ये रहा आपका क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन आ गया आपका तीसरा क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन आपका जो है हाइट एंड डिस्टेंस से है। कह रहा है कि एक समतल जमीन पर खड़ी मीनार की छाया उस स्थिति में 30 मीटर अधिक लंबी हो जाती है जब सूर्य का उन्नयन कोण जो है 60 डिग्री से 30 डिग्री हो जाता है। अब देखिएगा ये मान लीजिए कि हमारा मीनार है और ये 60 डिग्री का एंगल बना रहा था, जब 30 डिग्री हुआ तो ये लंबाई बढ़ गया कितना मीटर से, 30 मीटर से बढ़ चुका है। आपको एच का मान बताना है, तो देखिए यहाँ पे हमने माना है एच, इसको माना वाई, और ये 30 मीटर बढ़ गया तो उसको रख दिया है। मीनार की ऊंचाई कितना माने हैं, एच माने हैं। टेन थीटा लगाइएगा त्रिभुज एबीसी में, देखिए त्रिभुज एबीसी ये वाला त्रिभुज में टेन थीटा बराबर, तो यहाँ देखिए साठ डिग्री है तो टेन साठ, लंब बटा आधार होता है तो एच बट्टा क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। इस कंडीशन में टेन साठ डिग्री का मान जो होता है वो आपको मालूम है कितना होता है, रूट का थ्री होता है। तो रूट थ्री बराबर एच बटा वाई हो गया। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिएगा तो एच बराबर रूट थ्री वाई हो जाएगा, समीकरण एक मान लीजिएगा। फिर समीकरण यहाँ पे देखिएगा त्रिभुज दूसरे में आएंगे, यानी त्रिभुज ए बी डी में। अब ए बी डी में आइएगा, देखिए एक बार ध्यान दीजिएगा ए बी डी कहाँ है, ये रहा ए बी डी, यानी टोटल त्रिभुज को ले लिए। अब जैसे ही टोटल त्रिभुज लीजिएगा तो उसमें भी देखिए टेन कितना डिग्री, तीस डिग्री, एच बट्टा वाई प्लस तीस। अब ध्यान दीजिएगा वाई प्लस तीस कहाँ से आ गया, ये देखिए ये वाई और ये टोटल तीस, तो दोनों का आपस में जुड़ जाएगा। तो वाई प्लस हमने क्या रखा है, तीस रख दिया है। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिएगा, टेन तीस डिग्री का मान वन बाई रूट थ्री होता है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिए, ये देखिए रूट थ्री से थ्री में करिएगा तो आपको मालूम है ये थ्री वाई हो जाएगा। तो देखिए हमने थ्री वाई लिखा है, इसमें वाई से में वन से गुना करेगा तो वाई, और वन से तीस में करिएगा तो तीस हो जाएगा। अब देखिएगा थोड़ा ध्यान से समझिएगा यहाँ पे, अब हमने क्या किया है, इस वाई को इधर भेज दिया, तीन वाई में से एक वाई घटा तो दो वाई, दो वाई का मान कितना तीस, तो वाई का मान कितना पंद्रह। अब वाई का मान निकल गया है, अब वाई का मान निकल गया, इसको हम क्या करेंगे, ले जाकर पुट करेंगे कहाँ पे, तो समीकरण एक में। तो जैसे ही समीकरण एक में रखिएगा तो आपको मालूम है समीकरण एक कितना, एक कितना था, तो एच बराबर रूट थ्री वाई था। अब जहाँ पे वाई है वहाँ पे हमने पंद्रह रख दिया, तो पंद्रह से रूट तीन में गुना करिएगा तो पंद्रह रूट तीन मीटर हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो ये रहा हाइट निकल गया। अब आज का आखिरी प्रश्न जो आपका लास्ट होगा दीर्घ उत्तरीय का। तो आप जितने लोग लाइक नहीं किए हैं सभी लोग अभी तक अगर देख रहे हैं वीडियो को तो लाइक कर दीजिए, ठीक है, जल्दी से आप लोग लाइक कर दीजिए, कमेंट्स कर दीजिए। आप लोग आज सभी लोग कमेंट्स कीजिए, जो अगर अच्छा लगा है तो ज़रूर आप लोग कमेंट्स कर दीजिए। चलिए आखिरी प्रश्न की तरफ बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर जो चार है उसमें ये है आपके ट्रिगो का, ट्रिगो का प्रश्न है और आपको सिद्ध करना है। और सिद्ध करने वाले में हम आपको पहले बता चुके हैं, कुछ नहीं करिएगा, एलएचएस वाला पार्ट उठा कर रखिए और उसको साइन कॉस में तोड़ डालिए। देखिए हमने साइन कॉस में तोड़ दिया, कैसे, कॉस ए, कॉसेक ए है तो कॉसेक ए आपको मालूम है क्या होता है, वन बाई साइन ए होता है। यहाँ देखिए कॉसेक ए तो one by sine A, minus one तो माइनस वन। यहाँ देखिए कॉसेक ए तो उसको भी वन बटा साइन ए, यहाँ देखिए कॉसेक ए वन बटा साइन ए प्लस वन तो प्लस वन, कुछ नहीं किए हम लोग, सेम टू सेम समझिएगा। अब यहाँ पे आपको बटा का जोड़ करने आना चाहिए। अब देखिए वन बटा साइन ए, वन बटा साइन ए, यहाँ देखिए इसको सॉल्व करिएगा तो एलसीएम साइन ए हो जाएगा, तो वन माइनस क्या हो जाएगा साइन ए। यहाँ पे इसको भी वन बटा साइन ए वैसे ही रहने दीजिए, इसका एलसीएम लीजिए, इतना वाला पार्ट का एलसीएम लीजिए तो क्या हो जाएगा वन प्लस साइन ए बटा में साइन ए हो जाएगा। क्लियर। अब देखिए नजदीक नजदीक वाले के साथ गुना करता है और दूर वाला दूर के साथ गुना करता है, ये तो आप पहले से पढ़ चुके हैं। ये देखिए, ये सॉरी, ये देखिए नजदीक नजदीक वाले के साथ और दूर वाला यहाँ पे चला जाएगा, तो ऊपर में चला गया क्या साइन ए, ये देखिए ये वाला साइन जो है वन में गुना किया तो साइन ए हो गया, और ये वाला साइन इस के साथ गुना हुआ तो आपको मालूम है यहाँ पे ब्रैकेट में आ चुका है, ध्यान से देखिएगा साइन और वन माइनस क्या ले लिए, साइन ए ले लिए। ऐसे ही ध्यान समझिए, ये वाला साइन इसके साथ गुना हो गया ऊपर में तो साइन ए हो गया, ये वाला साइन इसके साथ गुना होगा तो देखिए वन और प्लस में साइन ए के साथ गुना हो गया। यहाँ देखिए साइन ए से sine A cancel, sine A से साइन ए कैंसिल, यानी अब बचा वन बट्टा वन माइनस साइन ए, यहाँ बचा वन बट्टा वन प्लस साइन ए। तो आइए उसको सॉल्व करते हैं। देखिए यही डाटा बचा है ना, आप लोग का ध्यान से देखिएगा, ये डाटा बचा है, क्या बचा है वन बट्टा one minus sine A plus one बट्टा वन प्लस साइन ए। अब इसका एलसीएम ले लीजिए तो दोनों का गुना हो जाएगा, गुना हो जाएगा तो आपको मालूम है, ये देखिए इसके वाले पार्ट से ऊपर गुना, इसके वाले पार्ट से इसका गुना हो जाता है, तो वन प्लस साइन ए और plus one minus sine A. ये देखिएगा इसको ब्रैकेट को तोड़िएगा तो साइन ए से साइन ए कैंसिल हो जाएगा। नीचे देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्मूला पर बैठ रहा है, यानी इसका फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर वन और साइन का स्क्वायर साइन स्क्वायर ए। अब देखिए वन और वन बच गया तो टू हो गया, नीचे में one square minus sine square हो गया, और आपको मालूम है कि यहाँ पे वन माइनस साइन स्क्वायर जो होता है वो किसके बराबर होता है, कॉस स्क्वायर ए के बराबर होता है। और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं two into one by cos square A लिख सकते हैं, और one by cos square A किसका फॉर्मूला होता है, सेक स्क्वायर ए का। तो देखिए एक बार हमारा क्या डाटा आ गया, टू सेक स्क्वायर ए, चूंकि एल एच एस और आर एच एस आपस में क्या हो गया, बराबर हो गया। तो ये था कुछ वीवीआई प्रश्न जो आपकी मैथ के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद। मिलते हैं मॉर्निंग में ऑब्जेक्टिव सेशन के साथ। Good night all of you.